प्यारे दोस्तों नमस्कार, मैं संदीप एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका करियर प्लैनेट की ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों tally prime course की इस श्रृंखला में
आज की क्लास में हम advance use of debit note under G S T इस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। सामान्य रूप से हम Debit Note का यूज करना सीख चुके हैं। आप हमारे पुराने वीडियोस में देख सकते हैं कि basic concept of debit note and credit note ये हम पहले से डिस्कस कर चुके हैं। यदि अभी तक आपने बेसिक कॉन्सेप्ट वाला ये वीडियो नहीं देखा है तो आप जरूर देख लीजिएगा। इस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप basic concept of debit note credit note जरूर देख लीजिएगा। आज की जो क्लास है, हम इस क्लास में विशेष तौर से Debit Note का जो एडवांस यूज है, यानी Debit Note सामान्य रूप से किस लिए काम आता है, परचेज रिटर्न की एंट्रीज को पास करने के लिए। लेकिन कई कंडीशंस बिजनेस में ऐसी होती हैं जहां हमें परचेज रिटर्न के अलावा भी Debit Note को इश्यू करना होता है। तो उन सभी कंडीशंस को वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे और उनका प्रैक्टिकल यूज भी अभी हम सीखने वाले हैं। Debit note for discount received on purchases. जी हाँ दोस्तों, परचेज करने के बाद यदि हमें सप्लायर के द्वारा डिस्काउंट दिया जाता है, वो डिस्काउंट हमें रिसीव होता है, तो उस परिस्थिति में भी हमें Debit Note की एंट्री पास करनी होती है। ये डिस्काउंट दो तरीके से हम अपनी बुक्स में दिखा सकते हैं। ये टर्म और कंडीशन पर निर्भर करता है। जैसे debit note for decreasing the stock value, यदि हमें इस तरह का कोई डिस्काउंट की एंट्री करनी है जहां हमें अपने स्टॉक वैल्यू को कम करना है, तो हम Debit Note के माध्यम से वो एंट्री पास करेंगे। अभी वो कौन सी परिस्थिति होगी या कौन सी कंडीशन होगी वो प्रैक्टिकली मैं एग्जांपल के माध्यम से आपको tally में सिखाने वाला हूं, बताने वाला हूं। दूसरी कंडीशन ऐसी भी हो सकती है जहां आपको डिस्काउंट तो मिल रहा है लेकिन स्टॉक की वैल्यू में वहां पर कमी नहीं होनी चाहिए, तो ऐसी स्थिति में भी आपको Debit Note की एंट्री पास करनी होगी। यहां पर हम परचेज की वैल्यू को कम करने का प्रयास करेंगे। और ऐसा भी नहीं है कि Debit Note केवल परचेज के साथ ही यूज होता है। Debit Note हम सेल्स के अगेंस्ट भी इशू कर सकते हैं। कब करते हैं? For correction of invoices. Good sell out करने के बाद यदि किसी विशेष कारण से हमें अपनी इनवॉइस को करेक्ट करना है, जैसे रेट डिफरेंस हो गया, क्वांटिटी में आपने कोई गलत क्वांटिटी से सेल्स का इनवॉइस जनरेट कर दिया है, उसमें रेट का कोई डिफरेंस है या टैक्स में कोई मिसमैच है, तो उन सभी मिस्टेक्स को ठीक करने के लिए भी हम Debit Note इशू करते हैं। इसी तरह से सेल करने के बाद उस सेल्स ट्रांजैक्शन पर यदि आप बाद में कोई एडिशनल चार्जेस अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट चार्जेस है, फ्रेट चार्जेस है, तो उन्हें भी हम Debit Note के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। और rate difference in sales invoice, जैसा कि मैंने आपको बताया, करेक्शन ऑफ इनवॉइस और rate difference in sales invoice दोनों सेम कॉन्सेप्ट है और इनके लिए हमें Debit Note इशू करना होता है। तो दोस्तों अभी वन बाय वन हम सारी चीजों को प्रैक्टिकली डिस्कस करने वाले हैं।
लेकिन हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं, उपयोगी लग रहे हैं, ज्ञानवर्धक लग रहे हैं, तो आप इन्हें जरूर लाइक करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझने के लिए सबसे पहले हम परचेज की एक एंट्री पोस्ट कर लेते हैं। Supplier invoice number, then party A B C limited, और परचेस कर रहे हैं हम लोग Lee jeans hundred norms at the rate hundred rupees each. इसी कैलकुलेशन के लिए हमने यहाँ फिगर बहुत छोटा सा लिया है। Then इसके ऊपर ये लोकल पार्टी है, इसलिए C G S T S G S T charge करते हुए इस एंट्री को हम लोग सेव कर लेते हैं। अब दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, यदि हमें गुड्स रिटर्न करना होता है तो सिंपल हम Debit Note वाउचर का यूज करते हैं, और उसके लिए जो साइड में बटन बार है, यहाँ Debit Note अलग से हमें नहीं दिया गया है। या तो हमें एफ टेन प्रेस करते हुए अदर वाउचर्स में जाना होगा और यहाँ से हम Debit Note एक्टिवेट कर सकते हैं। अदरवाइज आप ऑल्टर की प्रेस करेंगे तो ऑल्टर के साथ जितने भी बटन्स हैं वो आपको दिखाई देंगे। यहाँ से आप ऑल्टर के साथ एफ फाइव प्रेस करेंगे तो Debit Note एक्टिवेट होता हुआ आपको दिखाई देगा। अब हमें गुड्स रिटर्न करना है तो सिंपल से एंट्री पास करते हैं, एबीसी लिमिटेड पार्टी का नाम, then original invoice number, वो जो इनवॉइस था उसका जो नंबर था वो आप जरूर यहाँ पर इनपुट कीजिएगा। परचेज लेजर, इसमें हम लोग परचेज रिटर्न लेंगे और ली जींस हम लोग रिटर्न कर रहे हैं ten norms at the rate hundred rupees each, और C G S T S G S T लगाते हुए इस एंट्री को पोस्ट कर देते हैं। लेकिन जैसे आप नीचे की तरफ आते हैं तो प्रोवाइड GST डिटेल में tally आपसे रीजन पूछता है कि किस कारण से आप गुड्स रिटर्न कर रहे हैं। दोस्तों, ये सारे रीजंस मैं पहले वाले वीडियो में क्लियर कर चुका हूं, और जैसा कि आपको पता है, जब हम गुड्स रिटर्न कर रहे हैं तो हमारे लिए परचेज रिटर्न है, लेकिन जिससे हमने गुड्स परचेज किया है हमारे सप्लायर के लिए ये सेल्स रिटर्न है, और उसके अगेंस्ट में जब हम परचेज रिटर्न करेंगे तो वो हमें एक क्रेडिट नोट इशू करेगा। तो यहाँ पर हमें जो रीजन लेना है वो सेल्स रिटर्न लेना चाहिए, और सप्लायर ने जो हमें क्रेडिट नोट इशू किया है उसका नंबर हम यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। Credit note number zero one, जो भी नंबर होगा वो आपको यहाँ इंसर्ट करना चाहिए, और उसका जो डेट है वो भी यहाँ पर इनपुट करते हुए इस एंट्री को हमें सेव कर लेना चाहिए। अब इसका इफेक्ट कहाँ आएगा, तो दोस्तों इसका इफेक्ट देखने के लिए हमें जाना होगा G S T R two A. Two A में जाएंगे तो आप यहाँ देख पाएंगे बी टू बी इनवॉइसेस, जिसमें टेन थाउजेंड का गुड्स हमने परचेज किया है और डेबिट क्रेडिट नोट्स में आपको दिखाई दे रहा है वन थाउजेंड उसमें से लेस हो गया है और टैक्स भी यहाँ पर लेस होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो ये तो सिंपल सा काम हुआ जो हम रोज कर रहे हैं। सेकंड, जो एडवांस यूज की बात आती है, एडवांस यूज की पहली कंडीशन मैंने आपको बताई थी कि discount received on purchase. Purchase पर यदि आपको डिस्काउंट रिसीव होता है तो उसमें भी दो कंडीशंस हैं। फर्स्ट, ऐसा डिस्काउंट जिसमें हम अपनी स्टॉक वैल्यू को कम करना चाहते हैं। सामने वाली पार्टी ने हमें एक कंडीशन दी थी कि यदि आप मुझसे पांच हज़ार का गुड्स पूरे महीने में खरीद लेते हैं, जस्ट एग्जांपल के लिए कि हम अगर पांच हज़ार का गुड्स परचेज कर लेंगे उस पार्टी से महीने भर में, तो वो हमें टेन रुपीज पर आइटम के हिसाब से डिस्काउंट ऑफर करेगा। तो ये जो कंडीशन थी वो हम फुलफिल कर चुके हैं और उसके हिसाब से उसने दस रुपये प्रति आइटम के हिसाब से हमें डिस्काउंट दिया है। तो दोस्तों इस तरह की जो एंट्री होती है उसमें हमें स्टॉक की वैल्यू को कम करना है और इसके लिए भी हम Debit Note का ही यूज करने वाले हैं। तो किस तरह से वो एंट्री पास करेंगे, आइए वो देखते हैं। Party account name A B C limited, original invoice number, जो इनवॉइस नंबर हमने गुड्स परचेज किया है उस टाइम पे जो इनवॉइस नंबर यूज किया है उसी इनवॉइस नंबर को फिर से यूज कीजिएगा। अब यहाँ हम जो लेजर यूज करेंगे वो होगा परचेस और आइटम है ली जीन्स, लेकिन क्वांटिटी और रेट हमें यहाँ इनपुट नहीं करनी है। जितना भी डिस्काउंट मिल रहा है वो टोटल आपको अमाउंट वाले कॉलम में लिख देना है। जैसे मान लीजिए वन थाउजेंड का आपको डिस्काउंट मिल रहा है तो डायरेक्ट अमाउंट में आप वन थाउजेंड लिख दीजिए और इस पर भी C G S T S G S T charge आप कीजिएगा। अब यहाँ हम टैक्स क्यों चार्ज कर रहे हैं, क्योंकि जो टोटल गुड्स हमने परचेस किया था टेन थाउजेंड का, उसमें से वन थाउजेंड का हमें डिस्काउंट मिल गया है। It means हमारी जो परचेस कॉस्ट है वो अब नाइन थाउजेंड है, तो उस पर टैक्स भी कम होना चाहिए, रिड्यूस होना चाहिए। इस वजह से हम लोग यहाँ पर C G S T S G S T को यूज करते हुए, चार्ज करते हुए एंट्री को पास कर रहे हैं। और tally अब हमसे रीजन पूछ रहा है, तो रीजन क्या हो गया, post sale discount. Then credit note का नंबर इंसर्ट कर लेंगे जीरो टू, डेट इंसर्ट कर देते हैं और एंट्री को सेव कर लेते हैं। अब फिर से चलेंगे हम अपने जीएसटीआर रिटर्न्स में, टू ए में आप देखिएगा फिर से क्रेडिट नोट Debit Note में दो एंट्रीज अब आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। फर्स्ट जो सिंपल हमने परचेज रिटर्न किया था उसकी एंट्री पोस्ट हुई है, और सेकंड जो डिस्काउंट रिसीव्ड के लिए हमने यूज किया था वो एंट्री यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रही है। दोस्तों अब हम चलते हैं अपने स्टॉक समरी में। स्टॉक समरी में क्या इफेक्ट आ रहा है वो भी देख लेते हैं। स्टॉक समरी में आपको टोटल नब्बे आइटम्स दिखाई दे रहे हैं और उनकी रेट आप देखिए अठासी रुपीज नवासी पैसा आ रहा है। ऐसा कैसे है, तो एवरेज कॉस्ट कम कैसे हुई, तो देखिएगा ली जीन्स जो है वो टोटल नब्बे आइटम हमारे पास है। इस नब्बे आइटम का जो रिकॉर्ड है उसमें सबसे पहले हमने सौ आइटम्स परचेज किए थे, उसमें से दस आइटम्स हमने परचेज रिटर्न कर दिए हैं और एक और एंट्री आपको दिखाई दे रही है, लेकिन इसमें क्वांटिटी पर यानी हमारे स्टॉक आइटम पर कोई इफेक्ट नहीं आया है, लेकिन इनकी वैल्यूज कम होने की वजह से यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखिए आठ हज़ार के टोटल नब्बे आइटम्स हो चुके हैं। इसी वजह से tally ने एवरेज जो कॉस्ट है उसको रिड्यूस करते हुए अठासी पॉइंट आठ नौ पैसा हमें शो कर दिया है। तो ये कॉन्सेप्ट अभी आपको समझ में आया होगा। इसी तरह से Debit Note का एक और कॉन्सेप्ट है कि Debit Note हम एक और कंडीशन में पास कर सकते हैं जब आपको डिस्काउंट रिसीव हो रहा हो लेकिन आप अपने स्टॉक आइटम की वैल्यू को कम करना नहीं चाहते हैं, तो उस परिस्थिति में भी आपको Debit Note की एंट्री पास करनी होती है। आइए वो देखते हैं वो किस तरह से करनी है।
दोस्तों, इसके लिए हमें अपने Debit Note वाउचर का मोड चेंज करना होगा और मोड चेंज करने के लिए साइड में बटन बार पर आपको चेंज मोड बटन दिखाई देगा, या फिर आप कंट्रोल एच का यूज करेंगे और उसमें से सेलेक्ट करेंगे अकाउंटिंग इनवॉइस मोड। अब इस इनवॉइस मोड में party account name A B C limited और ओरिजिनल इनवॉइस नंबर, जो भी हमारा इनवॉइस नंबर था ओरिजिनल, उसका हमें यूज करना है। मान लीजिए आपकी स्क्रीन पर ओरिजिनल इनवॉइस नंबर आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो इस कंडीशन में आपको एफ ट्वेल्व प्रेस करना है और एफ ट्वेल्व के अंदर आप नीचे की तरफ देखेंगे प्रोवाइड ओरिजिनल इनवॉइस डिटेल, इस ऑप्शन को आप यस रखिएगा और ऊपर से जो दूसरा ऑप्शन है provide dispatch order and export import detail, इस ऑप्शन को भी यस रखिएगा ताकि आपको ओरिजिनल इनवॉइस नंबर इनपुट करने के लिए ऑप्शन मिल जाए। Then अब यहां आपको पर्टिकुलर्स दिखाई दे रहा है, नेम ऑफ आइटम दिखाई नहीं दे रहा है, तो इस कंडीशन में हमें एक और नया लेजर क्रिएट करना होगा, डिस्काउंट ऑन परचेज। दोस्तों, डिस्काउंट ऑन परचेज लेजर का ग्रुप परचेज ही रहेगा। वास्तव में हम अपने परचेज की वैल्यू को कम करना चाहते हैं, लेकिन स्टॉक पर इफेक्ट नहीं डालना चाहते, इसलिए डिस्काउंट ऑन परचेज लेजर का ग्रुप हम परचेज रखेंगे और इसके ऊपर भी वही टैक्स रेट एप्लीकेबल करेंगे जो टैक्स हमारे आइटम पर था। तो अठारह परसेंट टैक्स यहां पर भी मैंने अप्लाई कर दिया है और मान लीजिए हमें वन थाउजेंड का डिस्काउंट मिल रहा है तो डायरेक्टली हमें अमाउंट लिखना है वन थाउजेंड और C G S T S G S T यहां पर भी हमें चार्ज करना है। Then reason लिखना है, क्या कारण था कि डिस्काउंट मिला है हमें, तो इसका भी रीजन पोस्ट सेल डिस्काउंट ही रहेगा। सप्लायर से जो हमें Credit Note रिसीव होगा उसका नंबर हम यहाँ पर इनपुट कर लेंगे, डेट, और इस एंट्री को भी हम सेव कर लेंगे। अब चलते हैं, पहले हमारे स्टॉक समरी को देख लेते हैं। स्टॉक में अभी आप देख रहे हैं अभी भी नब्बे आइटम्स ही हैं, इनकी न तो कोई क्वांटिटी में इफेक्ट आया है, न ही रेट में कोई इफेक्ट आया है, और जो डिस्काउंट की एंट्री अभी हमने पास की है वो भी यहाँ पर हमें शो नहीं हो रही है। तो उसका इफेक्ट कहाँ आया है, हमारी परचेज वैल्यू में। परचेज आप देखेंगे सेवन थाउजेंड यहाँ पर शो हो रहा है और G S T R two A में जाकर आप देखेंगे तो यहाँ पर वो तीनों एंट्रीज आपको यहाँ दिखाई दे रही हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। थर्ड जो एंट्री है वो अभी हमने पास की है जिसमें हमने डिस्काउंट का यूज किया था। तो दोस्तों आप कॉन्सेप्ट को समझिएगा किस तरह से कब कौन सी एंट्री हमें पास करनी है। ये जो सारी एंट्रीज हमने Debit Note पास की हैं ये सारी रिलेटेड थी परचेज के साथ। जब भी आप परचेज कर रहे हैं और आपके सामने ऐसी कोई सिचुएशन आ रही है तब हमें Debit Note में वो एंट्री पास करनी होती है। इसी तरह से कुछ एंट्रीज Debit Note में तो होती है पर वो सेल्स ट्रांजेक्शन से रिलेटेड होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये सीखने की कोशिश करेंगे कि जब हम गुड्स सेल आउट कर देते हैं और सेल्स की इनवॉइस जनरेट करने के बाद यदि हमें उसमें कोई करेक्शन करना हो, जैसे कोई रॉन्ग क्वांटिटी हमने इनपुट कर दी है या कोई रेट का डिफरेंस है या टैक्स में कोई डिफरेंस है, तो उस कंडीशन में Debit Note किस तरह से इशू किया जाता है, आइए सबसे पहले वो सीख लेते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक सेल्स की एंट्री पोस्ट कर रहे हैं। यहाँ मोड चेंज कर लेता हूँ मैं, आइटम इनवॉइस, और पार्टी ले लेता हूँ मोहित एंड सन्स।
ये हमारा एक डेटर पार्टी है, लोकल डेटर है। सेल्स, इन्हें हम ली जीन्स सेल आउट करने वाले हैं। Ten items at the rate two hundred each. C G S T S G S T charge करते हुए हम इनको बिल कर देते हैं। अब दोस्तों हमें लगता है कि हमने जो इनवॉइस पास की है उसमें रेट हमसे गलत इनपुट हो गया है, टू हंड्रेड की जगह पर टू हंड्रेड टेन रुपीज़ हमें चार्ज करना था। तो इसके लिए जो रेट डिफरेंस आ रहा है इसके लिए हमें अलग से एक Debit Note पार्टी को इशू करना होगा। और Debit Note इशू करने के लिए जैसे हम Debit Note को ओपन करेंगे तो इसका भी हमें मोड चेंज करना होगा। कंट्रोल एच से हमें मोड चेंज करना है और अब की बार आइटम इनवॉइस, accounting इनवॉइस की जगह पर हम यूज करेंगे एस वाउचर। जी हाँ दोस्तों, इस तरह की एंट्री को हमें वाउचर मोड में पास करना होता है। इस मोड में हमें डेबिट करना है पार्टी को, party account Mohit and sons, और जो ओरिजिनल इनवॉइस नंबर था उनका वो था टू, डेट फर्स्ट अप्रैल रखेंगे। Then amount calculate करना है, तो टेन रुपीज़ पर आइटम के हिसाब से हमें ज़्यादा चार्ज करना था और हमारी इनवॉइस में जो आइटम्स की क्वांटिटी थी वो टेन थे, तो ten into ten hundred rupees हमें उनको एक्स्ट्रा चार्ज करना है। पर इस हंड्रेड रुपीज़ पर टैक्स भी लगेगा जो कि एटीन परसेंट था, इसलिए मोहित एंड सन्स को हम डेबिट करेंगे एक सौ अट्ठारह रुपये के साथ। और अगेंस्ट रेफरेंस में जब आप यहाँ अमाउंट देखेंगे तो वो आ रहा है two three six zero credit balance, तो इसको हमें ठीक करना होगा। यहाँ पर हमें लिखना होगा वन वन एट और उनका डेबिट बैलेंस, हमें डेबिट बैलेंस बढ़ाना है, पार्टी को डेबिट करना है। तो आप अमाउंट देखिएगा, अमाउंट पार्टी का बढ़ गया है एक सौ अठारह रुपये के साथ। Then credit हमें करना है अपने सेल्स लेजर को, जिसमें आइटम है हमारा ली जीन्स। लेकिन दोस्तों यहाँ पर भी हमें क्वांटिटी और रेट कॉलम को ब्लैंक छोड़ना है, डायरेक्टली अमाउंट लिखना है जो कि सेल्स का अमाउंट है हंड्रेड रुपीज। और C G S T S G S T यहाँ पर भी चार्ज होगा nine rupees C G S T और nine rupees S G S T. Then reason आपको देना है, क्या कर रहे हैं हम लोग, करेक्शन इनवॉइस, तो इस रीजन को यूज करते हुए इस एंट्री को हम सेव कर लेंगे। इसका जो इफेक्ट है वो हम देखते हैं जीएसटीआर वन में। आप देखिएगा, सबसे पहले हमने पार्टी को गुड सेल आउट किया टू थाउजेंड रुपीज का, और नीचे की तरफ आप देख रहे हैं credit debit notes registered hundred rupees और आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, और उनका टैक्स अमाउंट भी कैलकुलेट होता हुआ यहाँ आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से Debit Note का प्रयोग करते हुए आप रेट डिफरेंस या करेक्शन इन इनवॉइस के एंट्री को पास कर सकते हैं। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को सीखने से पहले मैं पार्टी का आउटस्टैंडिंग बैलेंस आपको दिखा देता हूं। Display statement of accounts, outstanding, ledger, Mohit and sons. यहाँ आप देखिएगा जो ओपनिंग बैलेंस है इस पार्टी का वो था टू थ्री सिक्स जीरो और एक सौ अठारह रुपये का जो Debit Note हमने अभी इशू किया है उसकी वजह से पार्टी का डेबिट बैलेंस बढ़कर टू फोर सेवन एट हो चुका है। आइए अब एक और सिचुएशन देखते हैं जहां हमें Debit Note के थ्रू एंट्री को पास करना पड़ता है। जैसे कई बार हम जब सेल्स का इनवॉइस जनरेट कर लेते हैं उसके बाद हमें उस सेल्स के इनवॉइस पर एडिशनल चार्जेस अप्लाई करने होते हैं, क्योंकि at the time of sales जब हम माल बेच रहे थे तब हो सकता है कि हमें ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस का एक्चुअल अमाउंट पता ना हो और दोनों पार्टीज ने डिसाइड किया है कि बाद में जो भी ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज लगेगा वो हम अपने बायर से रिसीव कर लेंगे। तो सेल्स करने के बाद जो एक्चुअल ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस है, फ्रेट चार्जेस है, पैकिंग चार्जेस है, इस तरह के छोटे मोटे बहुत सारे एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस होते हैं जो हमें पार्टी से लेने होते हैं, तो उनकी एंट्रीज भी हमें Debit Note में ही पास करनी होती है। तो Debit Note का यूज सेल्स पर एडिशनल चार्जेस को अप्लाई करने के लिए भी किया जाता है। जैसे अभी हमने जिस पार्टी को गुड सेल आउट किया मोहित एंड सन्स को, अब उनके लिए हमें एक Debit Note इशू करना है और वो किसके लिए होगा, एडिशनल चार्जेस के लिए। और यहाँ पर हम ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस का एग्जाम्पल लेने वाले हैं। दोस्तों इसके लिए हमें Debit Note का मोड चेंज करना होगा, कंट्रोल एच, और यहाँ पर इस तरह की एंट्री को हमें अकाउंटिंग इनवॉइस में पास करना होता है। तो पार्टी है हमारी मोहित एंड सन्स, ओरिजिनल जो इनवॉइस नंबर था वो था टू, डेट थी फर्स्ट अप्रैल। यहाँ जो हम लेजर यूज कर रहे हैं वो है ट्रांसपोर्टिंग चार्जेस ऑन सेल्स। इस लेजर को हमें इनडायरेक्ट इनकम में बनाना चाहिए और इसका टैक्स रेट हमें वही सेट करना है जो कि गुड्स पर टैक्स रेट हमने सेट किया था अठारह परसेंट। अब दोस्तों मान लीजिए five hundred rupees transportation charges लगा है जो हमें पार्टी से लेना है, तो उसके लिए इस पर भी हम C G S T S G S T charge करते हुए इस एंट्री को पोस्ट करेंगे। बाद में रीजन में आप करेक्शन इन इनवॉइस ले सकते हैं या अदर कोई रीजन को स्पेसिफाई करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। रीजन को स्पेसिफाई करने के बाद जब आप एंट्री सेव करने जाएंगे तो यहाँ अगेंस्ट रेफरेंस में आपको टोटल अमाउंट फाइव नाइंटी सेट करना है और डेबिट करते हुए इस एंट्री को सेव कर लेना है। आइए चलते हैं फिर से देखते हैं G S T R one में क्या इफेक्ट आता है। G S T R one में आप देख पा रहे हैं कि डेबिट क्रेडिट नोट्स में सिक्स हंड्रेड का टैक्सेबल अमाउंट हमें शो हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि इस पार्टी पर हमने दो बार Debit Note इशू किया है, एक बार हंड्रेड रुपीज के साथ और एक बार एडिशनल चार्जेस के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज की एंट्री भी हमने पोस्ट की है। और पार्टी का आउटस्टैंडिंग बैलेंस अगर हम देखेंगे तो वहां पर भी ये इफेक्ट हमें डिस्प्ले होगा। Statement of accounts, outstanding, ledger, Mohit and sons. आप देखिएगा ओपनिंग बैलेंस जो था टू थ्री सिक्स जीरो था, उसके बाद हमें rate डिफरेंस का एक इनवॉइस हमने इशू किया था Debit Note, और अभी मैंने एडिशनल चार्जेस के लिए भी Debit Note इशू किया है।
जितनी भी कंडीशंस थी Debit Note से जुड़ी हुई उन सभी को हमने डिस्कस किया है, लेकिन इनके अलावा भी मार्केट में आपको कई तरह की सिचुएशन देखने को मिल सकती है। उन सबको समझते हुए
आप Debit Note इशू कर सकते हैं। जब भी आप इस तरह की एंट्रीज को पोस्ट करते हैं तो उससे पहले डिस्काउंट से जुड़ी हुई कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उन्हें भी आप समझ लीजिएगा कि डिस्काउंट यदि टाइम ऑफ सप्लाई पर डिसाइड होता है, यानी दोनों पार्टीज पहले से डिसाइड कर लेती हैं, जब आपका सप्लायर आपको गुड्स सेल आउट कर रहा है, वो सप्लाई कर रहा है आपको, तभी अगर उसने आपको बोल दिया है कि वो डिस्काउंट आपको देने वाला है, तो ऐसी कंडीशन में credit note will be issued by the supplier. Supplier credit note issue करेगा and I T C will be reversed by the recipient of goods और सर्विसेज। और जो रेसिपिएंट है, जो उस गुड्स को खरीद रहा है, वो I T C को रिवर्स कर सकता है, जैसा कि अभी हमने Debit Note में एंट्री पास करके किया था। डिस्काउंट की जो दूसरी कंडीशन होती है जिसमें सप्लाई के टाइम हमें डिस्काउंट मिलेगा या नहीं मिलेगा, ऐसी कोई कंडीशन नहीं होती है। सप्लाई करते समय जो सप्लायर है उसने हमें कोई डिस्काउंट ऑफर नहीं किया था और उसके बाद वो हमें डिस्काउंट देता है, तो ऐसी कंडीशन में भी सप्लायर के द्वारा क्रेडिट नोट इशू किया जाता है, लेकिन recipient will not be required to reverse the I T C. दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि रेसिपिएंट ऐसी कंडीशन में I T C reverse नहीं करता है। अब इस इवेंट से जुड़ा हुआ एक एंट्री मैं आपको tally में पोस्ट करके दिखाऊंगा। और अगला जो हमारा कंडीशन होता है डिस्काउंट के साथ, कई बार post sale discounts with an additional burden to on buyer to perform additional activity. जब सप्लायर गुड्स सप्लाई करता है तो साथ में वो टारगेट वगैरह देता है कि आप एक महीने में दो लाख का माल बेच दीजिए, चार लाख का माल बेच दीजिए, और उसके साथ वो जोड़ देता है कि यदि आप टारगेट अचीव कर लेते हैं तो मैं आपको डिस्काउंट ऑफर करूंगा। इस कंडीशन में सप्लायर कुछ एडिशनल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए बायर को बोलता है कि आप एडवर्टाइजमेंट कीजिए, आप अलग से वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करवाइए, या आप अपने शॉप में हमारे प्रोडक्ट्स को अलग से डिस्प्ले कीजिए। इस तरह की एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ के लिए सप्लायर हमें बोलता है। इस कंडीशन में भी ये जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ होती हैं उन्हें बायर के द्वारा जो इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करता है वो एक सेपरेट टैक्स इनवॉइस अपने सप्लायर को इशू करता है, तो उसकी एंट्री हमें Debit Note में नहीं करनी होती है, उसे डिस्काउंट की तरह ट्रीट नहीं किया जाता, ये एक सेपरेट ट्रांजैक्शन माना जाता है। आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं सप्लाई के टाइम यदि डिस्काउंट हमें नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में हम Debit Note का यूज़ करते हुए किस तरह से एंट्री को पास करेंगे।
दोस्तों एंट्री हमें Debit Note में ही पास करनी है, पर इस Debit Note वाली एंट्री में कुछ चीज़ें हमें ध्यान रखनी होंगी। पार्टी का नाम ए बी सी लिमिटेड है जिससे हमने गुड्स परचेस किया है, लेकिन यहाँ पर पार्टी का ओरिजिनल इनवॉइस नंबर हमको इनपुट नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि जैसा कि मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट में बताया कि जब हम गुड्स परचेस कर रहे थे उनसे, तो परचेस के टाइम या फिर जो सप्लायर हमें सेल कर रहा था उस टाइम पर ऐसा कोई डिस्काउंट का एग्रीमेंट पहले से तय नहीं था। इस वजह से हमें ओरिजिनल इनवॉइस से इसे लिंक नहीं करना है, डायरेक्टली हमें एक लेजर यूज करना है डिस्काउंट रिसीव्ड। इस डिस्काउंट रिसीव्ड के लेजर को हम रखेंगे इनडायरेक्ट इनकम ग्रुप में और इसके ऊपर किसी तरह से GST को अप्लाई नहीं करेंगे। GST not applicable रखते हुए हम इस लेजर को क्रिएट करेंगे। सिंपल, हमें वन थाउजेंड का जैसे डिस्काउंट मिला है तो यहाँ पर वन थाउजेंड इनपुट करते हुए एंट्री को सेव कर लेंगे। अगेंस्ट रेफरेंस में आप पार्टी का ओरिजिनल इनवॉइस नंबर यहाँ पर देख रहे हैं। अगेंस्ट रेफरेंस लेते हुए हम पार्टी के बैलेंस पर डायरेक्ट इफेक्ट डाल सकते हैं। चलिए मैं आपको आउटस्टैंडिंग बैलेंस दिखाता हूं। पार्टी का जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उस पर इस एंट्री से इफेक्ट आ जाएगा। हमारी पार्टी थी एबीसी लिमिटेड। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि लास्ट की जो एंट्री है वन थाउजेंड रुपीज़, उसका Debit Note की वजह से टोटल जो ओपनिंग बैलेंस था इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड, अब वो seven thousand two hundred sixty हो चुका है। और यदि हम जीएसटीआर रिपोर्ट्स में देखेंगे तो जीएसटीआर रिपोर्ट्स में भी जीएसटीआर टू ए यहाँ आप नीचे की तरफ देख रहे हैं डेबिट क्रेडिट नोट्स, इसके अंदर last entry debit note one thousand rupees के साथ यहाँ रिफ्लेक्ट होने लगी है। तो दोस्तों इस तरह से हम Debit Note का अलग अलग कंडीशंस में उपयोग कर सकते हैं और ये सारी कंडीशंस मैंने आपको यहाँ पर क्लियर की हैं। आने वाली वीडियोस में इसी तरह से हम क्रेडिट नोट का भी एडवांस यूज सीखने वाले हैं कि GST के साथ हम किन किन परिस्थितियों में किन किन कंडीशंस में क्रेडिट नोट के साथ एंट्रीज को पास करते हैं।
यदि आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, उपयोगी लगा हो, ज्ञानवर्धक लगा हो तो आप इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।